Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 72 को आज हम कंप्लीट करेंगे। ओके, इससे पहले मैं 71 क्वेश्चन तक का जो वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूं, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। हम 100 क्वेश्चंस का सीरीज़ कर रहे हैं जो कि आपके लास्ट ईयर TET exam में डिफरेंट डिफरेंट TET exam में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं मैथ के, वो सीरीज़ हम कर रहे हैं। ओके, मोस्टली क्या है CTET में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। TET exam में लगातार कंटिन्यू रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, डिजिट चेंज होती हैं, कॉन्सेप्ट आपका सारा का सारा सेम वैसे ही रहता है। ओके, जा, आप जाके देख लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है ये। हंड्रेड क्वेश्चन का सीरीज़ कर रहे हैं, तो आज हम इस वीडियो में सेवेंटी टू देखेंगे। सिमिलर इसी टाइप के तीन क्वेश्चन लगातार तीनों TET exam में पूछे गए थे CTET में, तो वन बाय वन उनको करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। तो दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके, जैसा कि आप लोगों को पता है CTET का नोटिफिकेशन तो आउट हो ही चुका है, जो आपका एग्जाम है दिसंबर में से स्टार्ट होगा और जनवरी में जाके फिनिश होगा। ओके, तो आप अपनी तैयारी में लग जाइए। तो चलिए देखिए क्वेश्चन में आपसे क्या बोला है। तो क्वेश्चन आपका है संख्या eight two nine zero three four zero को मानक रूप में के मल्टीप्लाई टेन की पावर एन द्वारा व्यक्त किया जाता है। ओके, तो आपको के प्लस एन का मान बताना है। ये क्वेश्चन मैंने दोनों लैंग्वेज में लिख रखा है, जैसा आपको प्रेफर करता है उसके अकॉर्डिंग आप इसको रीड कर लीजिए। ओके, तो क्वेश्चन में क्या था, नंबर ये आपको गिवन है, number express in the standard form as K multiply ten to the power N, then find the value of K plus N. ये क्वेश्चन आपसे CTET 2014 में पूछा गया है और आपको नीचे दिख रहा होगा क्वेश्चन ये 2015 में है। अभी पेपर को ऊपर करके दिखा देता हूँ। एक और क्वेश्चन है जो आपसे सिमिलर यही क्वेश्चंस इसी पैटर्न पे 2016 में भी पूछा गया, हो सकता है क्वेश्चन आपके बाद फिर से रिपीट हो जाए। तो अच्छी तरीके से इसको आप तैयार कर लीजिए। मोस्टली क्या होता है CTET में आपके इसी तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। तो क्वेश्चन को सॉल्व करना आप स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तीनों क्वेश्चन आपने अब देख ही लिए होंगे। तो करना क्या, सबसे पहले जो नंबर इसमें गिवन है उसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलना है। नंबर क्या दे रखा है, नंबर लिख रहा हूँ पहले मैं, eight two nine zero three one two three four zero. अब इस नंबर को हमें चेंज करना है स्टैंडर्ड फॉर्म में। ओके, स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको तो चेंज करना आता ही होगा। तो देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे चेंज करेंगे, इसको लिखूंगा मैं eight point two nine zero three multiply. Standard form का मतलब क्या होता है, आप जो आपका दशमलव है, डेसिमल है, वो सिर्फ आगे से एक नंबर बाद ही आना चाहिए, वही आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। अब मैंने क्या किया, डेसिमल कितने नंबर बाद लगा दिया मैंने, एक नंबर बाद, because इसमें तो डेसिमल था ही नहीं। मैं इस नंबर को पॉइंट जीरो तो लिख सकता हूँ ना। अब ये नंबर मेरा डेसिमल में चेंज हो गया। मैंने क्या किया, यहाँ से जो डेसिमल था one two three four five six seven eight, eight place मैंने आगे लगा दिया। जब हम पीछे से आगे की तरफ चलते हैं तो पावर आपकी पॉजिटिव में आती है। ओके, अगर डेसिमल हम पीछे से आगे की तरफ शिफ्ट करते हैं तो पावर आपकी प्लस में आती है। तो अब यहाँ से देखिए कंपेरिजन कर लीजिए, आपका ये स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज हो गया। अब इसको किस फॉर्म में वो एक्सप्रेस कर रहा था के multiply ten to the power n. अब यहाँ से आपको के और एन की वैल्यू इजीली मिल जाएंगी। के का वैल्यू आपका हो गया friends K is equal to eight point two nine zero three and जो आपका एन का वैल्यू है दोस्तों वो आपका हो गया एट, राइट। अब क्या करना है, के और एन को दोनों को आप ऐड कर लीजिए। देखिए मैं यही लिख दे रहा हूँ, अगर मैं ऐड करूँगा तो मैं यहाँ पे डेसिमल लगा के जीरो जीरो इसको इक्वल लिख ले रहा हूँ। जब आप इनको ऐड करोगे तो यू विल गेट, ऐड करेंगे देखो थ्री का थ्री आ जाएगा, मैं यहाँ लिख रहा हूँ three zero nine two eight और एट कितना हो गया sixteen, sixteen point two nine zero three. अब अपना आप ऑप्शन मैच कर लो, जो आपका ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे आपका सेकंड सही हो गया। ओके, आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, सब कुछ समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 72 का सेकंड ही पार्ट इसको समझ लीजिए। ये क्वेश्चन आपसे CTET 2015 में आपसे पूछा गया है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो यहाँ पे क्लियर हो जाना है। तो क्वेश्चन क्या है, सेम उसी तरीके का क्वेश्चन आपका है, zero point zero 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 one two seven eight को मानक रूप यानी कि स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको चेंज करना है और फिर किसके इक्वल डिनोट करना है इसको, के मल्टीप्लाई टेन की पावर एन। तो फिर आपको इसमें भी आपको के प्लस एन का मान आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपसे CTET 2015 में जैसे मैंने आपको बताया था उसमें पूछा गया। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। जो पहले गिवन नंबर उसको लिख लेता हूँ मैं, zero point zero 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 one two seven eight. मैंने कर लिया इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में, सॉरी मैंने पहले इस नंबर को लिख लिया। अब मैं इसको करूंगा स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज। मैंने बोला था जो डेसिमल है हमारा सिर्फ एक नंबर बाद आना चाहिए आगे से। अब यहाँ पे डेसिमल आपका कितने नंबर बाद आ रहा है, पूरे पूरे डिजिट के बाद आ रहा है। अब हमें डेसिमल यहाँ शिफ्ट करना है वन के आगे, तो क्या लिखूंगा मैं, इसको लिखूंगा one point two seven eight. Okay, अब ये मैंने स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की कोशिश की है, आधा पार्ट हो गया, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म में सिर्फ एक नंबर बाद ही डेसिमल आना चाहिए, वो भी आगे से। अब हमने क्या किया, डेसिमल हम अब यहाँ ले गए पीछे की तरफ। इससे पहले क्या था, पीछे से आगे आ रहे थे, हम आगे से पीछे की तरफ जा रहे हैं। जब हम उल्टा चल के आते हैं तो पावर आपकी नेगेटिव में आती है। टेन की पावर अब आपका आएगा, काउंट कर लीजिए कहाँ पे आप डेसिमल लेके पहुँचे, one two three four five, after five digit, यानी कि टेन का पावर आपका फाइव हो गया। कितना आ गया, टेन का पावर आपका माइनस फाइव। अब इसको आप कंपेरिजन किससे करना है, के multiply ten to the power n से आप कंपेरिजन कर लीजिए। अब देखो के का वैल्यू आपको दिख गया होगा यहाँ से, जो के का वैल्यू आपका दोस्तों वो आपका है one point two seven eight and जो एन का वैल्यू है वो आपका आ गया माइनस का फाइव। अब आप इन दोनों को ऐड करना है, आपसे के प्लस एन का वैल्यू पूछा गया, के प्लस एन के लिए क्या करेंगे, के का वैल्यू लिखेंगे one point two seven eight plus अब एन कितना आ गया आपका माइनस का वन, माइनस का वैल्यू है माइनस फाइव, तो जब आप इसको प्लस माइनस माइनस आएगा, अब देखिए फाइव ग्रेटर हो गया ना, तो जब हम माइनस करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपकी जो माइनस की वैल्यू बड़ी है तो आंसर आप माइनस में ही आएगा। तो आप डायरेक्टली माइनस भी मत करिए, डायरेक्ट अपना आंसर आप टिक आप कर सकते हो क्वेश्चन को देख के। ओके, तो आपका जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो रहा है दोस्तों वो आपका हो रहा है थर्ड। ओके, उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ वीडियो को वापस से प्ले कर लीजिए, अगर मैं रिपीट करूंगा तो वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। ओके, वैसे तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपको सब कुछ समझ में आ जाए और आ भी रहा होगा। ओके, नाउ देखिए थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। इसी पैटर्न पे आपसे 2016 में भी पूछा गया था, क्वेश्चन बोला गया था, मान लीजिए कि x is equal to five ninety seven ten की power twenty two plus seventy three point five into ten की पावर ट्वेंटी वन है, जब x को मानक रूप में six point zero four three five into ten की पावर एन के द्वारा व्यक्त किया जाता है तो आपको एन एम का मान बताना है। ये क्वेश्चन आपसे CTET 2016 में, जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में आपको तीनों क्वेश्चन एक साथ दिखाए थे, बताया भी था। तो चलिए इसको भी हम सॉल्व करते हैं। पहले गिवन पार्ट है मैं उसको लिख लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या किया, गिवन पार्ट था वो मैंने लिख लिया, x is equal to five nine seven ten की power twenty two plus seventy three point five into ten की पावर ट्वेंटी वन। अब देखिए इसमें कुछ कॉमन आ रहा है, बिल्कुल इसमें देखिए कॉमन आ रहा है टेन का पावर ट्वेंटी वन, बिकॉज यहाँ पे टेन की पावर कितनी है ट्वेंटी टू, और यहाँ पे जो आपका टेन का पावर है वो कितना है ट्वेंटी वन, तो आपका टेन का पावर ट्वेंटी वन आपका यहाँ पे कॉमन आ रहा है। कॉमन लेने के बाद आपका बचेगा फाइव नाइन्टी सेवन। ओके, अब यहाँ पे एक टेन रह जाएगा आपका, ten plus seventy three point five. Okay, अब आप इस ब्रैकेट को आप सॉल्व कर लीजिए आसानी से, जब आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अब टेन की power twenty one bracket five nine seven zero, ten का मल्टीप्लाई करूंगा तो मैं आएगा अभी आपका सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव। अब आप जब इस ब्रैकेट को आप ऐड करोगे तो यू विल गेट, तो फिर आपको मिलेगा दोस्तों, आपको मिलेगा टेन की power twenty one multiply six zero four three point five. Okay, यहाँ पे आपको ये मिल गया। ओके, मैं क्या कर रहा हूँ, इसको भी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, उसने बोला मानक रूप में लिखना है, तो इसको भी मैं स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने वाला हूँ। क्या लिखूंगा, six point zero four three five. Standard form में वही वैल्यू होती है जो एक नंबर बाद डेसिमल के आती है। अब देखो हमने डेसिमल आगे की तरफ लेके गए तो अब पावर आपकी किस में जाएगी, पॉजिटिव में। कितने प्लेस पे आगे लेके गए, वन टू थ्री, मतलब टेन की पावर थ्री आप यहाँ पे मल्टीप्लाई में लिखोगे। इसमें आपका ऑलरेडी टेन का पावर ट्वेंटी वन चल ही रहा है। ओके, अब आपका यहाँ पे क्या हो रहा है, बेस सेम हो रहा है। जब आपका बेस सेम होता है तो पावर हम कंपेरिजन कर लेते हैं, पावर ऐड हो जाती है, तो ऐड करोगे तो आपको मिलेगा टेन का पावर ट्वेंटी थ्री। आपने क्या किया, एक्स की वैल्यू को स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर लिया। स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करने के बाद ये वैल्यू किसके रूप में व्यक्त की जाती है, six point zero four three ten की पावर एन। मतलब जो भी आपका आंसर आया है इसको आपको किसके इक्वल लिखना है, six point zero four three फाइव इंटू टेन की पावर एम के रूप में व्यक्त करना था। अब यहाँ पे देखिए अब क्या हो रहा है आपके, देखो आगे वाले दोनों टर्म सेम हो गए। अब कंपेरिजन करेंगे इससे टेन की पावर एम और ट्वेंटी फोर को जब आप कंपेरिजन करोगे तो आपको मिलेगा टेन का पावर ट्वेंटी फोर, बिकॉज आगे वाले नंबर तो सेम हो गए। तो कंपेरिजन करने पे जो आपका एम को जो एम मिलेगा आपको वो मिलेगा ट्वेंटी फोर, यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। देख लीजिए रिपीटेड क्वेश्चन है, लगातार तीनों ईयर्स में पूछा गया, चौदह पंद्रह सोलह, हो सकता है इस साल आपसे पूछ लिया जाए। तो आई होप आपको सब कुछ क्लियर होगा। अगर कोई भी डाउट है तो जैसा मैंने बोला था प्लीज़ वापस वीडियो को प्ले करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.